फाइनली वीवो ने अपना एक और नया smartphone Vivo T3 Lite 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ सैमसंग का popular smartphone Samsung Galaxy M15 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के M15 5G को चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ वीवो के t3 lite 5G को ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। तो अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो इन दोनों स्मार्टफोन में इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के M15 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6100 प्लस का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ वीवो के t3 lite 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6300 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर antutu score की बात करी जाए तो एक तरफ गैलेक्सी के M15 5G का जो antutu score निकल के आता है फोर लैक्स एट थाउजेंड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ वीवो के t3 lite 5G का जो antutu score निकल के आता है फोर लैक्स फोर थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में 30 मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ गैलेक्सी के M15 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ वीवो के t3 lite 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड फोर हंड्रेड निकल के आता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो डिस्प्ले की क्वालिटी तो काफी ज्यादा बेटर गैलेक्सी के M15 5G में देखने को मिल जाती है। 6.5 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, पर डिस्प्ले पंच होल देखने को नहीं मिलता और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के t3 lite 5G में 6.56 इंच की सिर्फ H D plus I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले पंच होल देखने को नहीं मिलता और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ गैलेक्सी के M15 5G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे फाइव प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वही दूसरी तरफ वीवो के t3 lite 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। इन दोनों स्मार्टफोन का अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो उसमें तो क्लियर विनर निकल के आता है गैलेक्सी का M15 5G 13 megapixel का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G में सिर्फ 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। गैलेक्सी के M15 5G के प्राइस 3000 रुपीज ज़्यादा है, तो आप लोगों को फ्रंट और बैक दोनों में काफ़ी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। स्टोरेज टाइप की अगर बात करी जाए तो उसमें भी फास्ट ही आता है। गैलेक्सी का M15 5G UFS 2.2 का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G में eMMC 5.1 का ही स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो उसमें भी काफ़ी बेस्ट ही आता है। गैलेक्सी का M15 5G 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। 25 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G में 5000 mAh की ही बैटरी देखने को मिल जाती है, सिर्फ 15 वाट के ही फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस में एक अच्छा ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हैं, स्मार्टफोन से गेमिंग इतनी ज़्यादा नहीं करते, तो आप लोगों को गैलेक्सी के M15 5G की तरफ जाना चाहिए। पर अगर आप लोग कम से कम प्राइस में नया 5G smartphone लेने के लिए सोच रहे हो तो कम से कम प्राइस में वीवो का T3 Lite भी अपने प्राइस में बेस्ट है।